हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं कोलेस्ट्रॉल की पूरी जानकारी और कंप्लीट इलाज, घरेलू और होम्योपैथिक दोनों इलाज की बात करते हैं। तो देखिए, जो कोलेस्ट्रॉल है शरीर के लिए ज़रूरी पदार्थ है, लेकिन ज़रूरी पदार्थ है तो इसकी सामान्य मात्रा ज़रूरी है। कोलेस्ट्रॉल शरीर के लिए ज़रूरी पदार्थ है। जंतुओं की कोशिकाओं के चारों ओर सेल वाल नहीं पाई जाती, फिर भी जंतुओं की कोशिकाएँ ठीक तरीके से काम कर पाती हैं। इसकी मुख्य वजह है कोलेस्ट्रॉल का होना। वनस्पतियों में कोलेस्ट्रॉल नहीं पाया जाता, जबकि उनमें सेल वाल पाया जाता है। तो जो वनस्पतियाँ होती हैं ना, उनमें कोलेस्ट्रॉल नहीं पाया जाता, उसमें क्या पाया जाता है? सेल वाल। इस वजह से उनकी कोशिकाएँ ठीक से काम कर पाती हैं, जबकि एनिमल सेल में सेल वाल नहीं पाई जाती हैं। कोलेस्ट्रॉल की सामान्य मात्रा 200 से 400 मिलीग्राम पर 100 ml होती है। यदि कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 200 से कम हो जाए तो भी हानिकारक है और 400 से ज़्यादा हो जाए तो भी हानिकारक है। इसका मतलब कोलेस्ट्रॉल शरीर के लिए ज़रूरी पदार्थ है और वो नॉर्मल रेंज में न रहना ज़रूरी है। नॉर्मल रेंज से ज़्यादा हो जाए या नॉर्मल रेंज से कम हो जाए तो शरीर के लिए दिक्कत क्रिएट करेगा। तो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 200 मिलीग्राम पर 100 ml से कम होने पर डिप्रेशन, सेरेब्रल हेमरेज, कैंसर जैसी बीमारियों के हो जाने की संभावना रहती है, अगर 200 मिलीग्राम से कम हो गया तो। ठीक इसी के उलट कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 400 मिलीग्राम पर 100 ml से अधिक हो जाने पर हृदय संबंधी बीमारियां होने की संभावना होती हैं। यानी 400 से ज़्यादा पर भी दिक्कत है और 200 से कम पर भी दिक्कत है, यानी 200 से 400 के बीच होनी चाहिए, तभी शरीर ठीक तरीके से काम करेगी। एलडीएल को बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। इसका सामान्य स्तर 100 मिलीग्राम पर 100 ml से कम होना चाहिए स्वस्थ रहने के लिए। जो एलडीएल है वो बैड कोलेस्ट्रॉल है, इसका जो सामान्य स्तर है कम होना चाहिए 100 मिलीग्राम पर 100 ml से। अगर इससे ज़्यादा हुआ तो शरीर को नुकसान पहुंचाएगा। इसी के जस्ट उलट एचडीएल को गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। इसका सामान्य स्तर 40 से 60 मिलीग्राम पर 100 ml से अधिक होना चाहिए शरीर को स्वस्थ तरीके से काम करने के लिए। यानी एचडीएल 40 से 60 से अधिक होना चाहिए और एलडीएल 100 से कम होना चाहिए। तो यही नॉर्मल रेंज है। इस नॉर्मल रेंज में अगर रहे तो शरीर ठीक से काम करेगी।
ना। और जिनको एबनॉर्मल हो चुका है तो उनके लिए घरेलू उपाय तीन स्टेप में बताए जा रहे हैं। तो इस तरह से देखिए, पहला स्टेप ऐसे है कि एक नींबू के चार टुकड़े कर लें, प्लस उसमें दस कली लहसुन छील के डाल लें और उसमें 20 ग्राम अदरक मिलाकर क्रश कर दें। यानी एक नींबू, 10 कली लहसुन और 20 ग्राम अदरक मिलाकर क्रश कर लें और लगभग दो लीटर पानी में 10 से 15 मिनट उबाल लें। स्टेप टू में फिर उबले हुए पानी में, यानी जो स्टेप फर्स्ट का था, उसमें दो चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर 10 से 15 मिनट हल्की आंच पर फिर उबालें। यानी स्टेप फर्स्ट के बाद स्टेप टू में दो चम्मच दालचीनी का पाउडर मिला के उसको हल्की आंच पर फिर उबालें। 10 से 15 मिनट हल्की आंच पर उबल जाने दें। तो स्टेप थर्ड में क्या करें, ठंडा करने के बाद मिक्सी में पीसकर घोल बनाकर रख लें, छानकर एक बोतल में फ्रीज करके रख दें। सुबह शाम चार चम्मच पिएं। यानी सुबह शाम चार चम्मच पिएंगे तो जो समस्या है कोलेस्ट्रॉल की उसमें निजात मिलेगा। और जल्दी ट्रीटमेंट के लिए होम्योपैथिक दवा भी साथ साथ ले सकते हैं घरेलू उपाय के। तो घरेलू उपाय के साथ साथ होम्योपैथिक दवा भी लें, आसानी से हर एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है ये दवा। तो पहली दवा है कोलेस्टेरिनम थ्री एक्स। पहली दवा है कोलेस्टेरिनम थ्री एक्स की चार टैबलेट्स एक कप गुनगुने पानी में घोलकर तीन बार लें। और दूसरी दवा है गाउटेरिया गुमेरी की पंद्रह बूंद को एक कप गुनगुने पानी मिलाकर तीन बार पिएं। पहली या दूसरी दवा में दस मिनट का अंतर दे दें ना, तो पहली दवा ले लें, उसके दस मिनट बाद दूसरी दवा लें। तो इन दोनों दवाओं से और घरेलू उपाय करने से आपकी जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है ना, वो नॉर्मल रेंज में आ जाएगा। और कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल रेंज में रहेगा तो शरीर के मेटाबॉलिक प्रोसेस ठीक से चलेंगे और बीमार होने की संभावना नहीं होगी। अनफॉर्चुनेटली कोलेस्ट्रॉल का रेंज अगर अनियंत्रित हुआ तो शरीर में कई बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। तो इस तरह से आपने एक छोटे से वीडियो में काम की बात समझ ली। तो आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी समझ में आई तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब भी करें। सब्सक्राइब करने से फ़ायदा होगा कि नया अपडेट आपको मिलता रहेगा, आपकी जानकारी बढ़ती रहेगी, बीमार होने की संभावना कम होती रहेगी। Thank you.